जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है तो देख लेते हैं कि वैराग्य संदीपनी के रचनाकार कौन है। यहाँ पर चार विकल्प आपके दिए गए हैं, आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा सही आंसर। तो वैराग्य संदीपनी के रचनाकार पूछा है तो आपका सही आंसर है तुलसीदास, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बाईस पूछा है, इनमें से कौन सा कथन असत्य है। ज्ञानश्री शाखा के कवि निराकार की उपासना करते हैं, या कबीर संत कवि हैं, या प्रभु जी तुम चंदन हम पानी रैदास की पंक्ति है, संत तुलसीदास ज्ञानश्री शाखा के कवि हैं। यहाँ पर आपके लिए असत्य कथन का चयन करना है तो असत्य में आपका हो जाएगा कि संत तुलसीदास ज्ञानश्री शाखा के कवि हैं, ये जो है आपका असत्य हो जाएगा। विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। ज्ञानश्री शाखा के कवि निराकार की उपासना करते हैं, कबीर संत कवि हैं, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी रैदास की पंक्ति हैं, और तुलसीदास जो हैं ज्ञानश्री रामश्री शाखा के कवि हैं, तो ज्ञानश्री शाखा के कवि नहीं है, इसलिए आपका विकल्प नंबर डी जो है वह आपका कैसा है, असत्य है। और यहाँ पर आपका क्वेश्चन जो अगला क्या पूछा गया है वह देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका ये रहा कि देखिए भक्ति काल की रामश्री शाखा के निम्न में से कौन से कवि हैं, कौन से कवि हैं रामश्री शाखा के कवि बताना है। सूरदास हैं, जायसी हैं, मीराबाई हैं या तुलसीदास हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है आपसे यहाँ पर, और इसका जो सही आंसर है तेईस का वह आपका विकल्प नंबर डी यानी कि तुलसीदास। तुलसीदास अब भी पढ़ा, अब भी बताया था आपके लिए, तुलसीदास जो हैं ये रामश्री शाखा के कवि माने जाते हैं, तो विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौबीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित विकल्पों में से जो राम भक्ति काव्य की विशेषता नहीं है उसे छांटिए। देखिए नहीं है पूछा है आपसे तो विष्णु के अवतार रूप में राम का वर्णन, लोकमंगल एवं समन्वय भावना का प्रतिपादन, असद और असद पर सदवृत्तियों की विजय या कृष्ण की विविध लीलाओं का गायन। तो आपको यहाँ पर चौबीस का सही आंसर है विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा कि कृष्ण की विविध लीलाओं का गायन, ये जो है राम भक्ति काव्य की विशेषता नहीं है। विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका पच्चीस यहाँ पर पूछा है तुलसीदास कृत विनय पत्रिका की रचयिता कौन है। विनय पत्रिका की रचयिता बताना है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और आपका यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का राइट आंसर होगा आपका विकल्प नंबर एक यानी कि ब्रजभाषा आपका यहाँ पर राइट आंसर है। ब्रजभाषा में रचित है विनय पत्रिका, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर यहाँ पर पच्चीस का। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छब्बीस देख लेते हैं कि विनय पत्रिका की भाषा है, तो विनय पत्रिका की भाषा अब भी पढ़ा है यहाँ पर ब्रज भाषा, ये क्वेश्चन आपका डबल हो गया, ब्रज भाषा आपका यहाँ पर सही आंसर है।
यहाँ पर भी ये क्वेश्चन जो है थोड़ी सा यहाँ पर डबल हो गए हैं। क्वेश्चन आपका यहाँ पर जो अट्ठाईस दिया गया है वह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या है, विनय पत्रिका नामक ग्रंथ की रचना किसने की है? इसकी रचना बताना है मलूकदास या विक्रमादित्य, गोस्वामी तुलसीदास या केशवदास। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आपका यहाँ पर चार विकल्प भी दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का सही आंसर बताना है। तो आपका यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास यानी कि विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। गोस्वामी तुलसीदास इसके इस ग्रंथ के रचयिता हैं, तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। कृष्ण गीतावली के रचनाकार कौन है? कृष्ण गीतावली के रचनाकार आपके लिए बताना है। ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सूरदास है, नंददास है, तुलसीदास है या मीराबाई। क्वेश्चन नंबर उनतीस का सही आंसर बताइए। उनतीस का सही आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो कृष्ण गीतावली पूछा है तो कृष्ण गीतावली के जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्वेश्चन आपके जो हैं किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछे गए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और कृष्ण गीतावली ग्रंथ की रचनाकार पूछा है तो तुलसीदास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। तुलसीदास आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीस पूछा गया है। क्या पूछा गया है? कृष्ण गीतावली नामक काव्य के जो रचयिता यहाँ पर तुलसीदास हैं। और कृष्ण, ये क्वेश्चन आपका डबल हो गया है, देख लेते हैं यहाँ पर कि क्या है, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर तैंतीस यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर कोई कोई क्वेश्चन जो है आपके डबल हो गए हैं, तो क्वेश्चन नंबर आपका तैंतीस आपका यहाँ पर दिया गया है। क्या दिया गया है? इनमें से कौन सा ग्रंथ तुलसी द्वारा रचित नहीं है? देखिए तुलसी द्वारा रचित नहीं है पूछा है आपसे, गीतावली, विनय पत्रिका, दोहावली या रसमंजरी। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस का आपका आंसर बताना है क्या होगा चौंतीस का राइट आंसर। तो इनमें से तुलसीदास द्वारा रचित नहीं पूछा है तो आपका रसमंजरी जो है राइट आंसर होगा। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है। टीजीटी परीक्षा 2011 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। रसमंजरी जो है, रसमंजरी ये नंददास की रचना है। किसकी रचना है? नंददास की रचना है। नायिका भेद की ये पुस्तक है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पैंतीस क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखिए, तुलसीदास जी ने भी भ्रमर गीत परंपरा के अंतर्गत भ्रमर गीत की रचना की है जो संकलित है। एक किस में संकलित है? जानकी मंगल में, गीतावली में, कृष्ण गीतावली में या कवितावली में? क्वेश्चन नंबर पैंतीस का सही आंसर आप बताइए क्या होगा क्वेश्चन नंबर पैंतीस का राइट आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर होगा कृष्ण गीतावली में। कृष्ण गीतावली आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी सही आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो यहाँ पर क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन छत्तीस देख लेते हैं क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस की भक्ति काल के किस कवि ने संस्कृत को छोड़कर भी संस्कृत की शास्त्रीय परंपरा का निर्वहन किया है? जायसी ने, तुलसीदास, सूरदास या नंददास? तो बताइए क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर है। भक्तिकाल के किस कवि ने संस्कृत को छोड़कर भी संस्कृत की शास्त्रीय परंपरा का निर्वहन किया है? वह क्या है? तुलसीदास ने। किसने?
तुलसीदास, यानी कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। तुलसीदास आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपका गीतावली है। तो गीतावली क्या है ये आपके लिए बताना है। मुक्तक काव्य है, प्रबंध काव्य है, अतुकांत काव्य है या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है और आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर बताइए। तो गीतावली है तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा बिल्कुल सही विकल्प नंबर एक, यानी कि मुक्तक काव्य। क्या है? मुक्तक काव्य, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। रामचरितमानस सॉरी गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित है गीतावली और ये जो क्या है मुक्तक काव्य है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अड़तीस पूछा है कि रामचरितमानस का ज्ञान दीपक प्रसंग किस कांड में वर्णित है? वह कांड बताइए किस कांड में ये वर्णित है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर उत्तरकांड, बालकांड, अयोध्या कांड या अरण्य कांड। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है और इसका जो सही आंसर है रामचरितमानस का ज्ञान दीपक प्रसंग किस कांड में वर्णित है। तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर अड़तीस और अड़तीस का जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक, यानी कि उत्तरकांड। उत्तरकांड आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही उत्तरकांड राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उनतालीस पूछा है, रामचरितमानस से, से किस संवाद का संबंध नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे, रामचरितमानस से किस संवाद का संबंध नहीं है। शिव पार्वती संवाद, राम सीता संवाद या याग याज्ञ बलवय भारद्वाज संवाद या काक भुसुंडी गरुण संवाद। तो आपका सही आंसर यहाँ पर रामचरितमानस से किस संवाद का संबंध नहीं है। तो यहाँ पर उप यहाँ पर क्या है कि रामचरितमानस का संबंध विकल्पों में से दिए गए सभी संवादों से है। तो यहाँ पर सभी संवादों से है बताया गया है आपका, नहीं किसी से नहीं है। तो आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चालीस देख लेते हैं। नीचे दो वाक्य दिए गए हैं, इनमें से एक को कथन ए और तथा दूसरे को कारण आर की संज्ञा दी गई है। तो यहाँ पर आपके लिए इसको छोड़ देते हैं, इस क्वेश्चन को यहाँ पर कैसे, यहाँ पर ऑप्शन आपके यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अपन इकतालीस देख लेते हैं भाई क्या है। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस आपका यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस यहाँ पर नहीं है। तो राम कृष्ण काव्य से संबंधित क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर कृष्ण काव्य से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका क्या है यहाँ पर। तो कृष्ण काव्य से संबंधित क्वेश्चन आपका पूछा है कि सूरदास के विषय में कौन सा कथन गलत है। तो गलत कथन का चयन करना है, वह गलत कथन कौन सा है आप बताइए यहाँ पर सूरदास के संबंध में, सूरदास जी के विषय में। तो आपके यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है और कृष्ण काव्य से सम, कृष्ण भक्ति काव्य से संबंधित है और इसका जो सही आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि सूरदास को सभी विद्वान जन्मांध मानते हैं। एक कैसा है गलत कथन है, विकल्प नंबर आपका एक राइट आंसर है। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। और क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर आपका दिया गया है। क्वेश्चन नंबर दो क्या पूछा गया है कि सूरदास किस काल के कवि हैं? तो सूरदास किस काल के कवि हैं? क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर यहाँ पर बताना है। रीति काल, आधुनिक काल, भक्ति काल या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह क्या होगा? तो बिल्कुल सही आंसर बताया आप लोगों ने कि विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, भक्ति काल। भक्ति काल आपका यहाँ पर सही आंसर है। भक्ति काल जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर देखिए, भक्ति काल के कृष्ण भक्ति काव्यधारा के अंतर्गत आने वाले प्रमुख कवि हैं, उसमें सूरदास भी हैं, नंददास, कृष्णदास, परमानंद दास, कुंभनदास, चतुर्भुजदास, मीराबाई, रसखान, ध्रुवदास और चैतन्य महाप्रभु। ये जो हैं, जो कृष्ण भक्ति भक्तिकालीन में जो कृष्ण भक्ति धारा काव्यधारा, इसके अंतर्गत इतने कवि आते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीन पूछा गया है। क्या पूछा गया है कि सूरदास कौन सी धारा के प्रतिनिधि कवि हैं? तो सूरदास बताना है, बताइए। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर तीन और तीन का जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर। क्या होगा सही आंसर? अब भी पढ़ा, क्या पढ़ा? कृष्ण काव्य धारा के अंतर्गत आते हैं सूरदास, तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चार पूछा गया है, सूरदास ने किस कृति को नहीं लिखा? देखिए नहीं लिखा पूछा है आपसे यहाँ पर, तो सूर सारावली, साहित्य लहरी, सूर सागर और दोहावली। तो इनमें से आप वह कृति बताइए कौन सी वह कृति है जिसको नहीं लिखा है सूरदास जी ने? तो आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर यहाँ पर बी, यानी कि दोहावली। दोहावली आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। दोहावली बिल्कुल सही राइट आंसर है। दोहावली जो है सूरदास जी ने नहीं लिखा है। अगर दोहावली की बोला जाए किसकी रचना है ये, तो तुलसीदास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? तुलसीदास। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है पांच, इनमें से सूरदास की कृति कौन सी है? सूरदास की कृति बताइए यहाँ पर कौन सी है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो सही आंसर है कवितावली, गीतावली, साहित्य लहरी या गंगा लहरी। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है पांच का विकल्प नंबर बी, यानी कि साहित्य लहरी आपका यहाँ पर सही आंसर है। साहित्य लहरी आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। बी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छः पूछा गया है, सूर सागर किस भाषा की कृति है? खड़ी बोली, अवधी, ब्रजभाषा या पंजाबी। क्वेश्चन नंबर छः है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है आपसे यहाँ पर कि सूरसागर जो है, सूरसागर ये किस भाषा की कृति है? तो आपका सही आंसर है ब्रजभाषा। ब्रजभाषा यानी कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है प्रमाणों के अभाव में सूर सागर को ब्रजभाषा की पहली रचना मानते हैं। कौन मानते हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। क्वेश्चन नंबर आपका सात यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, इनमें से सूर की कौन सी रचना नहीं है? दो, सूरसागर, साहित्य लहरी, सूरसारावली या रास पंचाध्यायी। क्वेश्चन नंबर सात है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, क्या होगा इसका सही आंसर ये आपके लिए बताना है कि इनमें से सूर्य की रचना कौन सी नहीं है। नहीं पूछा है तो आपका सही आंसर डी राइट आंसर होगा कि रास पंचाध्यायी। देखिए जो रास पंचाध्यायी है ये सूर्य की रचना नहीं है, ये किसकी रचना है? ये है नंददास। यहाँ पर नंददास आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, नंददास की ये है। और शेष जो रचनाएं आपकी यहाँ पर दी गई हैं ये किसकी हैं? सूरदास जी की। क्वेश्चन नंबर आपका आठ पूछा है यहाँ पर, सूरदास किस रस का कोना कोना झांका है? ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा जा चुका क्वेश्चन है। देखिए ये आपका टीजीटी में पूछा गया था 2011 में, ये 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो वह कौन सा रस है, कौन सा रस है जिसका कोना कोना झांक आए हैं? तो आपका सही आंसर है वात्सल्य रस। वात्सल्य रस का कोना कोना झांक आए हैं कौन? सूर, सूरदास जी। तो विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर है। वात्सल्य भाव अत्यंत कोमल और शाश्वत भाव है, जब तक सृष्टि रहेगी इस भाव की वर्तमानता भी रहेगी। क्वेश्चन नंबर आपका नौ पूछा है, सैयद इब्राहिम का कवि नाम क्या है? तो जान कवि है, रसखान है, आलम है या इनमें से कोई नहीं। तो सैयद इब्राहिम, सैयद इब्राहिम का बताना है तो क्या होगा कवि नाम इनका? तो आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी यानी कि रसखान। रसखान इनका जो है कवि नाम है सैयद इब्राहिम का, तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। रसखान का वास्तविक नाम जो है सैयद इब्राहिम था। और क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर दस पूछा है, प्रेम वाटिका नामक ग्रंथ रचित है किसके द्वारा? रसखान द्वारा, नंददास द्वारा, रहीम द्वारा या मीराबाई द्वारा। क्वेश्चन नंबर दस है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो सही आंसर है आपका वह है यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि रसखान द्वारा। रसखान आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। रसखान जिन्होंने बताया है विकल्प नंबर एक उनका यहाँ पर राइट आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सभी के लिए जय हिंद।